Yoga Ayurved में आपका पुनः स्वागत करता हूँ एक औषधीय जानकारी के साथ। आज हम आपको बताने वाले हैं अपामार्ग क्षार, जिसको लटजीरा या ओंगा भी कहते हैं। तो इसका क्षार दो प्रकार से बनाया जाता है, एक तो अग्नितापी, दूसरा सूर्यतापी। तो सूर्यतापी जो क्षार है, अपामार्ग क्षार, वो किस प्रकार बनाया जाता है, मैं आज इस video में पूरी जानकारी आपके लिए बताने वाला हूँ। तो अपामार्ग क्षार शोधन लेखन का काम करता है। यह श्वास क्षार सूत्र बनाने में जिसका प्रयोग सबसे ज़्यादा किया जाता है। अपामार्ग क्षार के बारे में पूरी जानकारी बताने वाले हैं, तो आप इस video को अंत तक जरूर देखें और video पसंद आए तो उसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अपामार्ग क्षार बनाने के लिए हमें अपामार्ग का पंचांग चाहिए होता है, तो हम जंगल से जाके अपामार्ग को उखाड़ लेते हैं। ये आपको भारतवर्ष में हर जगह उपलब्ध हो जाता है। ये रोड के किनारे या खाली पड़ी जगहों पे मिल जाता है। ये बारिश हो जाने के बाद ये स्वतः ही उगाता है और गर्मी जैसे ही आती है तो ये परिपक्व होके सूख भी जाता है। तब ये जब परिपक्व हो जाता है तो हम इसको उखाड़ लेते हैं और उखाड़ने के बाद हम इसको साफ करके सुखा लेते हैं। इसको सूख जाने के बाद इसकी हम भस्म या राख बना लेते हैं। इसकी राख या भस्म बनाने के लिए आप किसी कढ़ाई या पात्र में रख के भी बना सकते हैं या किसी साफ जगह में रख के भी बना सकते हैं। इससे कोई फ़र्क ज़्यादा नहीं पड़ता है, क्योंकि अगर कोई भी कण या गंदगी इसमें भस्म में आ जाती है तो हम इसको कई बार निथारते हैं तो उससे इसकी गंदगी या मिट्टी कण बाहर निकल जाते हैं। कुछ video इसे डिलीट हो जाने के कारण मैं इसकी भस्म बनाने की विधि आप तक नहीं पहुंचा सका। जैसे ही भस्म ये बन जाती है तो हम इस भस्म को छः से आठ गुना पानी में इसको हम मिक्स कर देते हैं। मिक्स हो जाने पर थोड़े समय के लिए छोड़ देते हैं। जैसे ही पानी ठहर जाता है तब हम इसको छान लेते हैं या निथार लेते हैं। इसको हम करीब आठ से ग्यारह बार छान या निथार सकते हैं। हम इसको ठहरा ठहरा के निथार सकते हैं। हमारा जो क्षार है इस पानी से प्राप्त होता है, जो नीचे भस्म या कण या गंदगी जो भी कहें जो बैठ जाती है उसको हम निकाल के अलग रख देते हैं। अब हम इसके कुछ फ़ायदे की बात करते हैं कि इसको हम किस प्रकार प्रयोग में ला सकते हैं। अपामार्ग क्षार, अपामार्ग का क्षार का प्रयोग सबसे ज़्यादा हमें क्षार सूत्र बनाने में किया जाता है। क्षार सूत्र में अपामार्ग क्षार का एक मुख्य घटक का प्रयोग के रूप में किया जाता है।
इसका क्षार बहुत ही तीक्ष्ण या लेखन का कार्य करता है। यह हमारे शरीर में शोधन का भी कार्य करता है। श्वास कफ निकालने में काफ़ी ये कारगर साबित होता है। निमोनिया होने पर भी हम इसका क्षार प्रयोग में ला सकते हैं। इसकी क्षार या राख में पोटेशियम सबसे अधिक मात्रा में होती है। बच्चों को श्वास संबंधी समस्या होने पर या सीने में गड़गड़ाहट की आवाज़ आने पर या सांस लेने में दिक्कत होने पर आप इस अपामार्ग की क्षार करीब 125 mg से 250 mg शहद में मिलाकर प्रातः और सुबह शाम आप चटा देते हैं तो उसको खांसी या श्वास में काफ़ी लाभ हो जाता है। खांसी आपको बार बार परेशान करती हो, कफ निकलने का नाम ना लेता हो, कफ गाढ़ा होकर लिससा होकर आपके सीने में जमा हो जाता है और निमोनिया हो जाती है। निमोनिया होने की अवस्था में आप 500 mg अपामार्ग क्षार और 500 mg शक्कर और 30 ग्राम गर्म पानी में मिलाकर आप इसका सेवन सात दिन करवाते हैं तो आपकी निमोनिया में काफ़ी आराम हो जाता है। इस अपामार्ग का प्रयोग वात विकार, अश्मरी, शक्कर, मूत्रकुच आदि पीड़ा को शांत करने के लिए भी किया जा सकता है। जब आपका पानी साफ होकर निथर जाए तब आप इस पानी को बड़े से बर्तन में लेकर सूर्य के सामने रख देते हैं। वैसे तो हम इसको अग्नि पर भी चढ़ाकर इसको पानी उड़ा सकते हैं, मगर हम आपको सूर्य तापी या सूरज के द्वारा बनाया गया क्षार बनाने की विधि बता रहे हैं। तब आप इस क्षार को सूरज के सामने रख देते हैं। इसमें थोड़ा सा समय लगता है क्योंकि अगर गर्मी का मौसम है तो सूरज जल्दी निकलते हैं और देर से छिपते हैं, इसलिए तापमान भी अधिक होता है। उस वक्त इसका पानी तीव्र गति से उड़ सकता है। मौसम ठंडा होने पर इसमें बहुत सारा समय भी व्यतीत हो सकता है। तो इस टाइम गर्मी का मौसम चल रहा है। मैंने इसको बर्तन या पात्र को मैंने छत पर रख दिया है। अब इसको सूरज के सामने इसको पानी हमें उड़ाना है। जैसे ही पानी उड़ता जाएगा इसमें हमें क्षार प्राप्त होता है। ये क्षार कुछ मटमैला या नमक जैसा होता है। तब आप इस बर्तन से खरोच कर या बारीक करके किसी शीशी में भर के रख लेते हैं और इसका प्रयोग करते हैं। जब आपको अपामार्ग ना मिले तब आप इस क्षार का प्रयोग कर सकते हैं। इस क्षार का उपयोग आप 125 mg से लेकर 500 mg तक कर सकते हैं।
इसका उपयोग हम किसी द्रव्य या औषधि के साथ करते हैं क्योंकि काफ़ी तीक्ष्ण होता है, तब आप इसका सेवन कर सकते हैं। अपामार्ग क्षार का सेवन करने से पहले आप किसी वैद्य या डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। तो ये सूर्यतापी अपामार्ग क्षार बनाने की विधि थी। आप इसको अपने आस पड़ोस या किसी दोस्त को ज़रूर शेयर करें ताकि वो इसको बनाए और उसको सेवन में ला सके। तो ये अपामार्ग बनाने की विधि मैं यहीं समाप्त करता हूँ और हम कल फिर मिलेंगे एक नई औषधीय जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।